इस नमकिन को बनाने के लिए मैंने यहां पे लिया यह कॉनफलेक्स वाला चूड़ा तो यह देखिए दोस्तों यह दुकानों पे अच्छे से मिल जाता है उसली मिल जाता है तो मैंने konflex लिया है और यहां पर देख लिए तो देखे दोस्तों इस नमकीन को बनाने के लिए मैंने कुछ किश्मिस लिया है और बदाम लिये काजू लिये जिसे मैंने बीच से अलग कर लिया है अब इसकी quantity कम जादा रख सकते हैं और यहां पर एक कप यह मैंने भुना कड़ी पथ्ते मिले मेरे पास हर्ये वाले नहीं थे हैं दो मैंने इसे ही ले लिया है कड़ी पत्ते का स्वाद बहुत अच्छा आता है इस नमकीन को बनाने के लिए मैंने आप सफेद वाला एक चमद्य नमक लिया है और यहीपर मैंने 10-10 चम्माज काली मिर्च पाउडर लिया है और यहीपर भुना हुआ जिरा 10 चम्माज इसे भी ले लिया है लाल मिर्ची पाउडर 10 चम्माज डालें के डालें यहां upset एक चमच पी सकते हैं आपको आप यहां पे मसाले अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम जादा कर सकते हैं और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे तो हमारे मसाला फ्रेंस रेडी हो गया है तो इसे रखते साइड में चलिए बढ़ते हैं गैस की तरफ देखिए फ्रेंस मैंने य तेल का इस्तमाल नहीं किया है तो इसे मखाने बहुत सेहर के लिए अच्छे रहते हैं फ्रेंस हमारी नमकीन बहुत हेल्दी बनने वाली है तो धीमी आज पर इसे मैं पांच मिनट के लिए रोस्ट करूंगी कि इसे चेक करना यह हुआ है कि नहीं तो इस तरह से फूटने लगेगा इट मींस यह पग्या है तो कडाई काम तापमान चेक करेंगे यह रेखिए यह पूल रहा अच्छे से इसका मतलब यह पग्ड तेल गरम हो गया है तो एक तेल गरम रहना रहाएं तुमें यह डाल को सारे चूडा अमारे खिले-खिले निकले हैं तो इसे निकाल तो इसे निकाल ले रही हूं है यह देखिए बहुत ही अच्छे से यह देखिए चूड़ा इसी तरह हम और भी फ्राइ कर लेंगे चूड़े को तेल का तापमान गरम रहेगा तभी यह खिले खिले होंगे यह रेखिए तो कितना अच्छा फ्राइ हुआ है यह मूमफली को भी फ्राइ कर लेंगे इसे मेडियम तो लो फ्लेम पे करना है फ्रेंस में तो मूमफली जल जाएगी तो देखिए फ्रेंस मुंफली में क्रैक आने लगा है तो मैं इससे निकाल लूँगी इससे जादा हमें नहीं पकाना है तो उसका स्वास कड़वा हो जाता है तो ये देखिए मुंफली हमारी पक गई है इसे निकाल ले रहे हूं जिसमें मिक्स करना है मैं तेल को कम कर दिया है तो मैंने यहां पर यह बदाम इसके टुकड़े लिए हैं इन्हें अलका सा रोस्ट करना है तो दीमी आज पर इसे भून ले रहे हूं मैं इसी में मैं थोड़े काजू भी डाल दूंगी बादाम हमारे हलके रोस्ट हो गए हैं और मैंने यहां पर किश्मीज भी इसके अंदर डाल दे रहे हूं और हलकी आज पर इसे भून लेंगे तो मैं इसे निकाल ले रहे हूं इन्हें जादा नहीं भूलना है इम बरतन में इस देखिए फ्रेंज में आप एक चमस सॉफ ले यूं तो अच्छे से इन्हें भी भून लेना है तेल में और मैंने आप एक करी लीव्स ली है इसे भी भून लेंगे हाला कि मेरी करी लीव सूखी हुई है लेकिन इसे भून लेंगे इसे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है तो मेरे पास फ्रेश नहीं थी तो मै ने इस ही का यूस किया है तो यह रेखिए कुछी सेकेंडों में हमारी सॉफ भी रोस्ट हो गयी है तो इसे मैं निकाल ले रहें हूं और यह देखिय ए फ्रेंज इसे डारेक लिम हमें डाल दे रहे हूं ये रेकिए मसालों में मैं आमचुर पाउडर भूल गई थी इसे डालना तो मैंने डाल दिया इसे खटा मीठा तीखा सब फ्लेवर आएंगे मूह में के भूणा हुआ है इसे डाल दिया और इसे अपने अठी के आख आएंगे म्कुन करने सता का किजिए डाल पाउड़ आप अपने नमकीन में म्कई के होड करना है तो एक एक चमट डालते जाना को इसे अचिness करते जाना है那麼 stillness and it is very good एंद रहे मसाले एएक साहत नहीं डालना है मैं मिक्स करते जाना है तो यह देखिए अचिन अचिन हो रहे हैं काब मसाले आपने अपॉर्डिंग कम जदा कर सकते है आपको ऐससा चाइए तीखाय मीथा तो ये देखिए हमारी नमकिन बन के बिलकुल बिलकुल रेडी है और ये कुछी मिंटो में बन गई है और बहुत ही डिलिसिस है आप इसे चाह के साथ इवनिंग स्नैच के रूप में ले सकते हैं ये बहुत ही मस्त है ये देखिए कुछी मिंटो में बन जाती है और बहुत ही झाल झाल